इस वीडियो में देखने वाले हैं हम जो एंगल फॉर्म्ड होते हैं transversal के द्वारा, उनके क्या नाम होते हैं, उनकी क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, यही सब जानेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले एक डायग्राम बना लेते हैं और उसका नामकरण कर लेते हैं ताकि तुम्हें अच्छे समझ में आए। तो सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पे corresponding एंगल के बारे में। और ये टू और ये सिक्स, ये है corresponding एंगल, ऐसे ही वन और ये फाइव, ये है corresponding एंगल। यहाँ पे और भी corresponding एंगल हैं जिन्हें तुम ढूंढ लेना अपने आप। अब हम बात करेंगे alternate interior एंगल की। यहाँ पे थ्री और सिक्स alternate interior एंगल हैं और यहाँ पे फोर और फाइव alternate interior एंगल हैं। अब हम बात करेंगे अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल की। तो यहाँ पे अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल है वन और एट और टू और सेवन। अब यहाँ पे को इंटीरियर एंगल की बारी आई है। यहाँ पे थ्री और फाइव है को इंटीरियर एंगल और फोर और सिक्स ये भी है को इंटीरियर। अब मैं तुम्हें इन सब एंगल्स की प्रॉपर्टीज़ बताता हूँ। अगर parallel lines के बीच में transversal है तो corresponding angle, alternate interior angle और अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल सारे Angles equal होंगे और को इंटीरियर एंगल का सम वन एटी होगा। अब सारी प्रॉपर्टीज समझ लिए तो एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। ये एक पैरेललोग्राम है। पैरेललोग्राम में क्या होता है, वो दोनों साइड्स की पैरेलल होती हैं, है ना, अपोजिट साइड पैरेलल होती हैं। तो यहाँ पे ए प्लस बी का सम कितना होगा, वन एटी। क्यों, अभी हमने को इंटीरियर वाली प्रॉपर्टी पढ़ी ना, वही। अब मान लो मैं तुम्हें और भी एक चीज़ सिखाता हूँ। अब जैसे यहाँ पे मान लो एंगल सी है, ले लिया मैंने, तो यहाँ पे ये कौन से एंगल होंगे, angle C equals to angle B. ये कैसे होंगे, ये होंगे corresponding एंगल। अभी तो हमने पढ़ा था ना।